किसान बिल के खिलाफ Punjab के अमृतसर और Haryana के रोहतक में किसानों ने शनिवार को जमकर प्रदर्शन किया। अमृतसर में किसानों ने सरकार को चेतावनी दी कि अगर जबरन खेती से जुड़े कानूनों को जबरन लागू किया गया तो इसकी किसी हालत में पालना नहीं की जाएगी। अपना गुस्सा दर्ज कराने के लिए किसान अपने हाथों में कृपाण लेकर सड़कों पर उतरे और केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। किसानों ने जगह जगह सड़कों को भी जाम किया, जिससे आम जनजीवन प्रभावित हुआ। किसान और उनसे जुड़े संगठन खेतीबाड़ी से जुड़े हाल में ही पारित हुए तीन बिलों को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। भारतीय किसान यूनियन एकता के महासचिव सुखदेव सिंह ने कहा कि सरकार ने बिल तो लोकसभा में पास कर दिया है, लेकिन इसे लागू किसी सूरत में नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने कहा, इससे पहले भी सरकार जमीन अधिग्रहण का कानून लेकर आई थी, लेकिन किसानों के जबरदस्त विरोध के बाद उसे पीछे हटना पड़ा था और बिल वापस लेना पड़ा था। सुखदेव सिंह ने कहा कि इस बार भी तीनों कानूनों को लागू नहीं होने दिया जाएगा। इधर संसद में चल रहे मानसून सत्र भी इसी मुद्दे को लेकर गर्म है। किसान मुद्दे पर केंद्रीय मंत्रिमंडल से अलग हो चुकी शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर बादल ने कहा कि इसी मुद्दे पर आगे चर्चा करने के लिए Punjab जा रहे हैं और पार्टी के नेता और कार्यकर्ता से मिलकर आगे की रणनीति साफ करेंगे। हालांकि बादल ने साफ किया कि जब तक किसान बिल वापस नहीं लिए जाते तब तक केंद्र सरकार के साथ कोई बातचीत नहीं होगी। Haryana के रोहतक मंडी में भी किसानों ने अपने प्रदर्शन को तेज कर दिया है और अब हड़ताल पर भी चले गए हैं। हालांकि इस गतिरोध से लोगों को नुकसान भी हो रहा है। हड़ताल की वजह से बाजरा, कपास समेत दूसरी फसलों की खरीद नहीं हो सकी है। इस बीच किसान नेताओं ने चेतावनी दी है कि 20 सितंबर को पहले जिला स्तर पर और फिर 2 अक्टूबर को Gandhi Jayanti के लिए पूर्व PM Lal Bahadur Shastri के delhi स्थित समाधि स्थल पर धरना देंगे। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी इस मुद्दे पर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, भाजपा सरकार अपने अमीर खरबपति दोस्तों को कृषि क्षेत्र में घुसाने के लिए ज्यादा व्याकुल दिख रही है। वो किसानों की बात तक नहीं सुनना चाहती। वहीं कृषि अध्यादेश के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे एक 55 वर्षीय किसान प्रीतम सिंह ने सल्फास की गोलियां खा ली, जिसके बाद शुक्रवार देर रात उनकी मौत हो गई। प्रीतम की मौत के बाद अब किसानों में भारी रोष है और किसान और सरकार के बीच चल रहा गतिरोध आगे भी जारी रह सकता है। Bureau report, gonews.